हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर नवंबर मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी नवंबर मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखिए कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं मैजिशियन, रिवर्स एंड हार्ट। और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या नवंबर स्टार्टिंग में बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। अगर कुछ इश्यूज, मसले भी आप दोनों के बीच में हुए हैं तो आप किसी भी बात को पकड़ नहीं रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत फॉरगिविंग भी हो रहे हैं हर चीज़ के लिए। आपको ऐसे लग रहा है कि बस आपको आपके Partner आपकी लाइफ में चाहिए। और यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ लियोज के लिए हो सकता है कि जैसे मैंने अभी बताया कि कुछ इश्यूज, मसले रह सकते हैं और इस सिनेरियो में आप अपने तरीके से जो भी करना चाह रहे हैं, हो सकता है आपको रिजल्ट ना मिले हों और थोड़े से इसी वजह से आप मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। या फिर ये भी हो सकता है लियोज, आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner ने आपको यूज़ किया, कहीं you know उन्होंने किसी लेवल पे आपका फ़ायदा उठाया। और फिर से कहूँगी कुछ लियोज के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा कनिंगली, थोड़ा सा स्मार्टली, थोड़ा सा you know manipulative तरीके से अपने Partner को डील कर रहे हैं। और देखिए हो सकता है आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हों, लेकिन यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड रिवर्स है तो मुझे लगता नहीं है कि इंटेंशन और मोटिव भी उतने आपके ठीक हैं। एंड डीपर लेवल के लिए रिंग का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के साथ कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, मन ही मन आप उनके साथ मैरिज चाह रहे हैं, हमेशा के लिए उनका साथ चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड आप इनिशिएटिव लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी एक नई बिगनिंग उनके साथ करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो रही है। और यहाँ पे देखिए लवर्स का कार्ड भी हार्ट वाले कार्ड की ही एनर्जीज को कंफर्म करता है कि एक सोलमेट कनेक्ट, एक Twin flame कनेक्ट आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। अब बहुत सारे लियोस कह सकते हैं कि मैम ये थोड़ी होता है कि नवंबर मंथ में प्यार हो रहा है, you know feel कर रहे हैं।
और प्यार तो हमेशा ही होता है। I know कि प्यार हमेशा होता है, लेकिन कभी-कभी ना बहुत उमड़ उमड़ के बाहर आता है या फिर बहुत ज़्यादा ही हम इस चीज़ को महसूस करते हैं और कभी-कभी वो प्यार सोया हुआ होता है और हमें उस चीज़ की रियलाइजेशन नहीं होती है। तो कहीं नवंबर मंथ में बहुत एक रियलाइजेशन लियोज आपके आपके मन में होती हुई दिख रही है कि भाई आपके मन में आपके Partner के लिए बहुत प्यार है। और स्पिरिट का कार्ड कहता है कि जो भी नेगेटिव एनर्जी आप महसूस कर रहे हैं, आप उसको क्लींस करना चाह रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सब लियोस के लिए डिफरेंट तरीके रहेंगे इसी नेगेटिव एनर्जी को क्लीन करने के लिए। कुछ के लिए हो सकता है कि आप प्रेयर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप कोई स्पेल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन अप्लाई कर रहे हैं। तो अपने अपने तरीके से जो भी इश्यूज मसले हैं, आप इन्हीं एनर्जीज़ के के हेल्प से, जैसे बोलते हैं ना कॉस्मिक एनर्जीज़ या फिर तंत्रा भी कई लोग बोलते हैं, इन एनर्जीज़ की हेल्प से उन नेगेटिव एनर्जीज़ को क्लीन करना चाह रहे हैं। अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner बड़ा किसी चीज़ को लेकर हर्ट महसूस करते हुए दिख रहे हैं। थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली उनकी तरफ से मायूस किसी चीज़ को लेकर होने की बात करता है, हर्ट महसूस करने की बात करता है, तकलीफ़ महसूस करने की बात करता है। और यहाँ पे रोप का भी कार्ड इसी चीज़ को कंफर्म करता है। वो काफ़ी बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, वो काफ़ी you know एक हेल्पलेस होपलेस वाली फीलिंग महसूस कर रहे हैं। अब लियोज़ you know in fact मैं कहूँगी सब लियोज़ के लिए उनके Partner किस चीज़ को लेकर बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, हेल्पलेस होपलेस महसूस कर रहे हैं, ये डिफर करेगा। बट येस, बहुत एक अच्छी वाली एनर्जीज उनकी नहीं रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट पूरे ही नवंबर में बहुत एक वाइब्रेंट या फिर मैं कहूँगी बहुत एक लविंग केयरिंग वाली एनर्जीज Partner की नहीं रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट उसका ऑपोजिट रहता हुआ दिख रहा है। कंप्लेनिंग हो सकते हैं, थोड़ा सा तकलीफ़, थोड़ी सी परेशानी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का भी कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर रिग्रेट करते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर अफसोस करते हुए दिख रहे हैं, ये क्यों हुआ, ये क्यों कहा, काश ऐसा नहीं होता, काश ऐसा नहीं कहा होता। लेकिन देखिए यहाँ पर पांच कप्स हैं इस लेडी के पास, तीन गिरे हुए हैं, दो अभी भी हैं। तो जब भी भी एक कार्ड आता है हम यही कहते हैं ऑल इज़ नॉट लॉस्ट. थोड़ा सा भी अगर पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपके Partner रखें तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। लेकिन कहीं नवंबर मंथ में ओवरऑल ही उतना एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड उनका नहीं रहता हुआ दिख रहा है। जो भी चीज़ें इस Relationship में ठीक नहीं हैं उस पर वो ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं।
एंड डीपर लेवल के लिए आउल का कार्ड कहता है जो भी उनकी एनर्जीज़ हों, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया नेगेटिव एनर्जीज़ हैं, कंप्लेन कर रहे हैं, थोड़े से मायूस परेशान हैं, मन ही मन बहुत विजडम के साथ, बहुत समझदारी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए एंड नवंबर के लिए फिश का card so spiritual soul connection की बात करता है, हैप्पीनेस की बात करता है, तो मन ही मन उनको इस चीज़ का एहसास हो सकता है कि भाई उनका और आपका एक स्पिरिचुअल लेवल पे कनेक्शन है और कहीं खुशी भी ढूंढने की वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सरफेस लेवल के लिए काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या तो उन्होंने अपने ऊपर ली हुई हैं या फिर कोई चीज़ है जो उनको बहुत प्रेशर दे रही है, बहुत you know एक बर्डन क्रिएट कर रही है। और अब देखते हैं लिब्रास की नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे queen of swords and women के कार्ड्स हैं और ये कार्ड कहते हैं या तो इस Relationship में कोई वुमेन है, कोई फीमेल है जिनका इन्फ्लुएंस है, और कहीं ये जो फीमेल हैं वो बहुत लॉजिकल हैं, बहुत माइंड से चीज़ों को डील करती हैं और बहुत एक मैनिपुलेटिव एनर्जीज में भी रहती हैं और बहुत एक स्ट्रेटेजी भी बनाती हुई बना के चीज़ों को डील करती हैं। तो कहीं इनका इन्फ्लुएंस, इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस रह रहा है, नहीं तो जो भी फीमेल हैं इस Relationship में वो बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रही हैं, इतना इमोशनल नहीं हो रही हैं या फिर नहीं होना चाह रही हैं, सेंटिमेंटल नहीं हो रही हैं, नहीं होना चाह रही हैं। डीपर लेवल के लिए डाइस का कार्ड कहता है शायद उनको इस चीज़ का एहसास है कि भाई इस Relationship में आगे बढ़ने का मतलब बहुत बड़ा रिस्क लेना है, बहुत बड़ा चांस लेना है, एक जुआ खेलना है, और वो थोड़ा समझदारी के साथ या फिर माइंड के साथ इस जुए को खेलना चाह रही हैं। अब देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ लियोस के लिए हो सकता है जो भी फीमेल हैं, कुछ लियोस फीमेल हो सकते हैं, कुछ लियोस के Partner फीमेल हो सकते हैं, उन्होंने बहुत पीछे इस Relationship के लिए किया और कहीं नवंबर स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से ऐसा लग रहा है कि भाई इतना सादगी के साथ, इतना इमोशंस और फीलिंग्स के साथ चीज़ों को डील करेंगे तो फिर हर्ट होंगे ही होंगे, और इसीलिए थोड़ा सा चांस तो लेना चाह रहे हैं, रिस्क लेना चाह रहे हैं, लेकिन इमोशंस और फीलिंग्स को नहीं इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं, माइंड से, दिमाग से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। मिड नवंबर के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है सडन चेंजेस हो सकते हैं, पीछे कोई भी चीज़ जो बहुत स्टक हो रही थी उसमें से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सिचुएशन भी हो सकती है, कुछ लियोज या फिर उनके Partner के लिए हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी पूरा ही नवंबर मंथ आप दोनों की जो भी एनर्जीज हों लॉजिकली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, कहीं बहुत माइंड से डील कर चल रहे हैं और एक मूवमेंट, एक शिफ्ट, एक चेंजेस मिड नवंबर में आते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे कॉफिन का कार्ड भी एंडिंग और बिगनिंग की बात करता है, तो कुछ चीज़ें डेफिनेटली एंड होती हुई दिख रही हैं। ये सब लियोज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जो भी मसले हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनको एंड करके नए सिरे से Relationship ठीक करना चाह रहे हैं, लेकिन देखिए ज़्यादा चांसेस इसके नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि आगे यहाँ पर फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो फिर से कहूँगी, किसी चीज़ को एंड करने की एक कोशिश है एंड स्टक एनर्जीज में से बाहर निकलने की कोशिश है, किसी लेवल पे निकल भी रहे हैं, लेकिन वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय एंड नवंबर में भी इस Relationship में नहीं रहती हुई दिख रही है। कहीं बोर्डम है, मोनोटनस सी एनर्जीज हैं। और देखिए फोर ऑफ कप्स के नीचे वुमेन का कार्ड कहता है, अगेन किसी फीमेल का इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस रह सकता है, या फिर जो भी फीमेल है इस Relationship में वो ज़्यादा अपने तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। जस्टिफाइड रीजंस भी हो सकते हैं एंड कुछ के लिए अनफेयर रीजंस भी हो सकते हैं। बट येस, देखिए पूरा ही नवंबर बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है। अब इस चीज़ को सुन के लिए उस बिल्कुल परेशान नहीं होना है, क्योंकि हर मंथ चीज़ें हमारे हिसाब से हों पॉसिबल नहीं है। हर मंथ बड़ा लवी डवी सा Relationship रहे पॉसिबल नहीं है। कभी धूप तो कभी छाँव, ये तो लाइफ का एक दस्तूर है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि इस रीडिंग में बहुत सारे आपको गाइडेंस मिली होगी, क्योंकि आपकी लव लाइफ है, आपकी ज़िंदगी है, तो आप बेहतर इस चीज़ को समझते हैं। यहाँ पर मैं जनरल रीडिंग कर रही हूँ, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो पॉसिबल नहीं है कि मैं पिन पॉइंट करके आपको बता पाऊँ। बट येस, जब आप गाइडेंस देखने की कोशिश करेंगे, बहुत सारी गाइडेंस आपको मिलेगी। आप इसको गाइडेंस को अपनी लाइफ में अप्लाई करेंगे, नवंबर मंथ की एनर्जीज आप काफ़ी हद तक बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो फिर I am not saying कि कुछ बैड हो रहा है, बट येस बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।